हालो फ्रेंट्स आज हम बनाने जारे सांबार सांबार बनाने के लिए हमें चेहे एक को टोरी तूर दाल इमली मेंने पानी में विगवाए ड्रम स्टिक्स एक आलू एक छोटा प्यास तीन से चार लसन एक को टोरी टमाटर राई करी लिर्स लाज मिर्ज पाउडर धनिया हल्दी सामारमसाला नमक पानी और ओल मैने कुकर में तूर डाल्ब प्यास टमाटर और आलू और पिंख जॉर्फ हल्दी डालके रखा है अब इसमें मैं पानी डालके पकाने रख देती हूं मैंने यहा पे पैन गरम करने रखा है उसमें मैं डाल रही हूँ ऑल हम इसमें डालेंगे राइ हरा हम पूठने के बाद हिसमें डालेंगे और लसं लसुन को ब्राउन होने के पाद हम उसमें डालेंगे ड्रम स्टिक्स उसको अच्छे से तेल में शाय करें गयास को धीमी कर दें फिर हम उसमें डालें लाल मिर्च पाउडर और जो हम लोगने गोल बनाया था वो डालेंगे डाल का आलो प्याज और टमाटर इसका मैंने गोल बनाया आप और भी सबजा इसमें डाल सकते हैं अच्छे से मिला ले फिर हम उसमें डालेंगे सांभार मसाला दो चमच यह डाई चमच सांभार मसाला फिर धनिया और अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा पानी डालते हम उसमें जैसे आपको थिक्विस चाहिए इतना पानी डालो फिर हम उसमें डालेंगे नमक स्वात के अनुसा अर एक या देड़ चमच इमली का पानी उससे थोड़ा टेस्ट आता है और डखकन लगा के पकने छोड़ा दें पास से दस मिनिट के अंदर इसको खोड़ के देखेंगे हम यह देखिए आप सांभार कैसी दीख रहा है फिर हमें सर्विंग बॉल में से निकालना है